तो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? वेलकम आपका हमारे चैनल पर। तो गाइस, जैसा कि आपको पता है, चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी के एडमिशन का प्रोसेस चला हुआ था। दो से तीन बार डेट एक्सटेंड हो चुकी हैं एडमिशन के रजिस्ट्रेशन के लिए। अभी थर्ड टाइम दोबारा से जो डेट एक्सटेंड हुई थी, उसमें यूनिवर्सिटी ने डेट एक्सटेंड करके वो दे दी थी कि भी आप इस डेट तक अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बट जो नोटिफिकेशन था कंप्लीट, जैसे लास्ट डेट अगर एक्सटेंड हुई है तो उसमें पूरा का पूरा जो काउंसलिंग शेड्यूल जो होता है वो क्या हो जाता है, एक्सटेंड हो जाता है। मतलब वो भी रीशेड्यूल करना पड़ता है, उसमें भी बदलाव करने होते हैं। तो वो शेड्यूल नहीं आया था, तो अब यूनिवर्सिटी ने वो शेड्यूल भी डाल दिया है। कई बच्चे पूछ रहे थे, हमने उनको रिप्लाई में जो लास्ट डेट थी वो तो बता दिया था, बट वो शेड्यूल अभी तक नहीं आया था, तो वो कल लेट इवनिंग में डाल दिया था यूनिवर्सिटी ने। तो अभी हम वही डिस्कशन करेंगे, जिसमें फर्स्ट काउंसलिंग से लेकर लास्ट काउंसलिंग तक आपको बताया जाएगा। फिजिकल काउंसलिंग का भी, ओपन काउंसलिंग का भी, सब कुछ इसमें डिस्कशन किया जाएगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहें। तो एक बार हम सीधा चलते हैं उस नोटिफिकेशन के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे, देखिए कल की डेट में ये नोटिफिकेशन जारी हुआ था, यहाँ पे भी आप देख पा रहे होंगे। इसको हम एक बार ओपन कर लेते हैं, ठीक है। ये पहले भी डाउनलोड किया था, मैं दोबारा से इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, ओके। तो ये ओपन हो गई है। तो इसके अंदर आप देख पा रहे होंगे, देखिए आपको क्लियर नज़र आ रहे होंगे। सबसे पहले देखिए स्टार्टिंग डेट थी आपकी वही 22 अगस्त, ठीक है। लास्ट डेट एक्सटेंड होकर यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप बी पॉइंट पे 25 सितंबर, 25 सितंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं रात 12 बजे तक। उसके बाद आपकी जो फर्स्ट काउंसलिंग होगी या फर्स्ट मेरिट लिस्ट लगेगी वो लगेगी 27 सितंबर को 5 बजे तक, ओके। फर्स्ट काउंसलिंग का जो शेड्यूल रहेगा आपका, मतलब document verification and fee submission का, 28-29 तारीख को आप अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा सकते हैं। और उसके बाद आपको फ़ी डिपॉजिट करने के लिए समय मिल रहा है 29 सितंबर तक, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर, ओके। उसके बाद सेकंड जो मेरिट लिस्ट लगेगी वो लगेगी आपकी 30 तारीख को, 30 सितंबर को 5 बजे तक। और शेड्यूल का जो टाइम रहेगा इसका 1 अक्टूबर से लेकर 3 अक्टूबर तक आप अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाइड करवा के अपना एडमिशन कंफर्म कर सकते हैं यूनिवर्सिटी कैंपस में, ओके। और कॉलेज में है तो कॉलेज में।
उसके बाद फ़ी का जो डिपॉजिट का टाइम मिल रहा है आपको तीन अक्टूबर शाम पाँच बजे तक मिल रहा है। उसके बाद थर्ड जो काउंसलिंग होगी वो होगी चार अक्टूबर को पाँच बजे तक आपकी लिस्ट आ जाएगी। थर्ड काउंसलिंग के लिए आपका शेड्यूल है जो है छः अक्टूबर से सात अक्टूबर तक आप अपने डॉक्स वेरीफाई करवा के आप अपना एडमिशन कंफर्म करवा सकते हैं। ओके, और फ़ी डिपॉजिट के लिए आपको सात अक्टूबर तक का टाइम मिल रहा है पाँच बजे तक, शाम पाँच बजे तक थर्ड काउंसलिंग के केस में। ओके, उसके बाद जो यूटीडी यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट का फिजिकल काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो दस अक्टूबर का रखा गया है दोपहर बारह बजे तक। और फ़ी डिपॉजिट आपको ग्यारह तारीख तक आपको टाइम मिलेगा, ग्यारह अक्टूबर का। ओके, शाम पाँच बजे तक ऑनलाइन पे होगी यूनिवर्सिटी के केस में। ठीक है, यहाँ पे आप क्लियर देख पा रहे होंगे। उसके बाद कमेंसमेंट ऑफ क्लासेज हो जाती हैं। ठीक है, तो अब हम देखते हैं एफिलेटेड कॉलेज के केस में। तो एफिलेटेड कॉलेज का डिस्कशन कर लेते हैं। वही 22 तारीख से 25 तारीख तक, मतलब 25 सितंबर, 22 अगस्त से 25 सितंबर तक आप लास्ट अपना अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म। फर्स्ट जो मेरिट लिस्ट लगेगी कॉलेज की वो लगेगी 28 सितंबर को, और जो टाइम मिलेगा आपको काउंसलिंग शेड्यूल का उनतीस और 30 सितंबर। फ़ी डिपॉजिट का आपको टाइम 30 सितंबर ही मिल रहा है पाँच बजे तक। और सेकंड जो मेरिट लिस्ट लगेगी यहाँ पे डी पार्ट में आप देख पा रहे होंगे एक अक्टूबर को पाँच बजे तक। और सेकंड काउंसलिंग के केस में आप जो भी अपनी काउंसलिंग है उसका शेड्यूल है अपना एडमिशन कंफर्म करवा सकते हैं तीन अक्टूबर से चार अक्टूबर तक। फ़ी डिपॉजिट का भी आपको चार अक्टूबर तक का समय मिल रहा है शाम पाँच बजे तक। उसके बाद थर्ड जो काउंसलिंग होगी कॉलेज के केस में छः अक्टूबर को होगी, और आपको जो टाइम मिल रहा है, शेड्यूल मिल रहा है अपने डॉक्स वेरीफाई करवा के एडमिशन के लिए सात और आठ अक्टूबर को। और फ़ी डिपॉजिट आप आठ अक्टूबर तक कर सकते हैं पाँच बजे तक। अपडेशन ऑफ वेकेंट सीट आपको मिल जाएंगी दस अक्टूबर को शाम पाँच बजे तक। जो भी फिजिकल काउंसलिंग के लिए आपकी जो वेकेंट सीट है वो जारी होंगी दस अक्टूबर को होंगी। तो फिजिकल काउंसलिंग आपकी ग्यारह तारीख को होगी, ग्यारह अक्टूबर को बारह बजे तक। और फ़ी डिपॉजिट आपको करनी होगी फिजिकल काउंसलिंग के केस में बारह अक्टूबर। यहाँ पे देखिए आप देख पा रहे होंगे ऑनलाइन यहाँ पे नहीं दिया गया फीस डिपॉजिट करने के लिए, ठीक है, क्योंकि यूनिवर्सिटी की जो फीस है वो ऑनलाइन पे होगी। अभी आपको ऊपर मैंने दिखाया था, देखिए ये देख पा रहे होंगे आप, ऑनलाइन होती है, बट जो कॉलेज की फ़ीस है वो कॉलेज के अंदर आपको सबमिट करवानी होगी अगर आप कॉलेज में एडमिशन चाह रहे हैं तो, ठीक है।
तो अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट के पास इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। ओके, और इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के लिए आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ से आपको इसका लिंक मिल जाएगा। और वीडियो को अगेन दोबारा शेयर करें सभी के साथ, ठीक है। तो चलिए वीडियो को क्विट करते हैं। Thanks for watching.